ब्लीच एपिसोड 20 I am the edge एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें देखने को मिलता है दो बच्चो को यह फिका हूँ एक छोटी बच्ची एंड एक बड़े बच्चे को जो कि यहाँ पर आए हुए लोग जिनकी हालत बहुत ज़्यादा खराब है उनकी रक्षा कर रहे होते हैं तब ही हमें एक बुड़ी अम्मा दिखाए गए यह जो कि एक क्विंसी है और यहाँ पर यह फाइट करने आ रहे होते हैं इस क्विंसी की पावर होती है कि यह कभी भी इन्विजिबल हो सकती है यहाँ पर यह चोटी बच्ची उसे कई बर पंच मानने की कोईश करती है जहाँ पर मैं पता चलता है कि यह ब्योड़ी बच्ची काफे धक तेज है और इस बुरी अम्मा को वो देख भी नहीं पारी होती है उसे लग रहा होता है कि उसने अभी अभी तो एक पंच मारा था उसे लेकिन क्या उसे उसने मार पाया थे या नहीं अभी वो confused होती है तब हमें उसी बुड़ी औरत का एक face दिखाया जाता है ये फिर कहूँ उसकी body को जो कि एक जगाच से दूसरी जगा काफी easily जा पा रही होती है वहीं पर पीछे खड़ा गड़का ये भी कह रहा होता है कि तुम कर लोगी मुझे भरोसा है तुम पर जिस पर वो छोटी लगी कहती कि मुझे कोई भरोसा नहीं हो रहा कि मैं उसे मार पाई यह नहीं क्योंकि इसे विश्वासी नहीं हो था कि उसके पंच उस पर काम कर रहे है यह नहीं तब ही वो अपने स्वार्ट को बाहर निकालती है एंड अक्की बार वो फाइट करना स्टार्ट करती है एड इस फाइट में वो उसे सुर्पनाखा बना देती है मलब वो छोटी बच्ची जो होती है वो कुईंसी की सुर्पनाखा बना देती है अब हमें बता चलता है कि इसने अपने बंकाई पावर का यूज़ किया था और यहां पर वो उसे सैंपू नाम से बुलाती है एक चीज़ और देखने को मिलती है कि इसकी स्वार्ट जो है बिल्कुल भी चेंज नहीं होती है और इसके बाद यह लोग फाइट कर रहे होते है जहां पर इस लड़की की पावर काफिदा अच्छी है जिसी इसको देखकर यह लड़का भी काफिदा शौक में होता है और वो दो घोस्ट को ताली बजाती है और यह उसका होता है जन पाखाटू जो भी नाम है इसका वहीं पर हमें देखने को मिलता है जिस पर यह लड़का काफिदा शौक में होता है और वो कहता है कि मुझे लगता था कि शिकाय काई एक्जिस्ची नहीं करते है वहीं पर यह बंदी काफिदा परिशान हो जाती है क्योंकि इसे बीच से फार दिया गया था और यह लड़की थोड़ी सी कंफ्यूस होती है क्योंकि पीछे खड़ा एक वेक्ति उसे बोलता है कि तुम तो हार चुकी हो और यह कहने के बाद सभी लोग की नदर जाती है पीछे की तरफ जहां पर हमें एक लिलग को दिखायागया है और यह बुरी अलगोट उसे कहती है कि नौफए आप यहां पर कैसे जिस पर वो कहते два कि तुम्हें पता है कि मैंने ही तुमें खड़का साथती है लाल मेरी दिमाग मेरी सब्सक्तिजाएक मैंन को killer को जान सकता है और देख सकता हूँ कि तो नेक्स्ट मुफ क्या ही करोगी तब ही वहाँ पर वो लड़का सन्नसा ख़ड़ाद से देखता ही रह जाता है क्योंकि ये व्यक्ति किसी भी सुरक्षा का उत को भेज सकता है और वहाँ से वो क्रीचर बाहर के दरफ आता है इसे देखकर काफ़दा शौक लगता है और ये लड़की छोटी बच्ची जो होती है उसे मारने के लिए जैसे ही जाती है तो उसका हाथ ही तूट जाता है सिर्फ एक मात्र इसके सोचने से यानि कि इसकी एक नैचरल एबिलिटी जो कि इसके हाथ को मोड़ देती है सिर्फ इसके सोचने बसकी वैसे और ये खुद को दव विजनरी नाम से बुलाता है और हम अभे खुद भी इसे एक विजनरी नाम से बुलाएंगे चापर ये लड़की काफिदा शौक में होती है तब ही यहाँ पर हमें देखने को मिलता है जाराकी जाराकी जाकाराकी जो भी नाम है इसका खैर यहाँ पर उस छोटी बच्ची को केनी को वापस जाने के लिए बोलता है वहीं पर हमें दिखाया गया देखने को जो की जाराकी के सामने खड़ा होता है और वो कहता है कि तुम मुझे काफी जादा स्ट्रॉंग लगते हो लेकिन तुम बस मेरी एक इमाजिनेशन के सामने खड़े हो और वो कुछ भी नहीं मेरी बस सोचने मातर से ही तुम मारे जा सकते हो और इस चीज़ को वो कैप्टन जाराकी सामने कहरा होता है कैप्टन काफी ध्यान से उसकी बातों को सुनता है और वो कहता है कि ये सब किसलिए चलो हम कहीं दूर फाइट करें और तभी वो बंदा अपने बॉड़ी से अपने सिर्फ सोचने की ताकत से उस पूरी जगह को हवा में उठा लेता है या फिक कहूँ आसपस की पूरे एरिया को एक छोटा सा मंच बना देता है लेकिन काफी बढ़ा लेवल पे तभी कैप्टन उसके कंदे को फार देते हैं बीच से और उसका शरीर वही से कट जाता है इस चीज को सोचकर वो काफ़ा शौक में होता है कि उसकी बॉड़ी एक स्टील से भी जादा मजबूत थी और उस वेक्टी ने उसे बीच से फार दिया जैसे कि वो कभी कुछ था ही नहीं ये सब कुछ देखते हुए भी वो ख़बराता नहीं है वो वेक्टी यानिके दफिजनरी कैप्टेन जाराकी के सामने खड़ा होता है कैप्टेन के आँकों में बिल्कुल खूम उतराया है जैसे वो मारतना के और मरने के लिए बिल्कुल तयार बैठे है उनकी स्वार्ड भी दिखाई गई है सभी लोग इस चीज़ को देखे है कि वो कैप्टेन जारा की है इस बात से वो सभी लोग काफे जाखुश होता है क्यूंकि उनकर प्रेशर होता वह बहुत जादा होता है एंड कैप्टन भी उनकी तरफ देखते हैं जिसके बात हमें देखने को मिलता है जिस पर वो बच्चा यह कहता है कि तुम मेरे सिर्फ एक imagination की बीच में फलसे हो अच्छा हो तो तुम्हें कभी भी खतम कर सकता हूं तुम्हें यह बात समझनी होगी कि तुम मेरे सामने जीती ही नहीं सकोगे पहले ही तुम कितने ही पावरफुल क्यों नहों तुदा कि रखकी कहता है कोई बात नहीं मैं फिर भी फाइट करूंगा और तब ही पूरा लावा उनके उपर फीक दिया जाता है जहां पर कैप्टन उसे काफी इसली बीट कर देते हैं यह कहते हुए कि तुम लावे से ही बचगए यह सब कुछ दे बिजनरी कहरा होता है अब उसके बाद वो उन्हें एक Allez कूप में फसा देता है जहांपर वो उस लड़की को मारने वाला होता है यह फिंक को क्रते है acrediten बैट के यह सब कुछ नजारे देख रहा होता है कि दब विजनरी की फाइट चल रही है वह भी कैप्टन के साथ अब यहां पर में दिखाया कि जो कि फाइट कर रहा होता है और वह फाइट करने के लिए काफी अलग अलग तरीके के वेपन का यूज्ज करता है जो कि हमारे मॉर्ड टेक्निलोजी से रिलेटेड है यहां फे वह गन्स और मिसाइल बॉब वगेरा सबसे फाइर कर देता है लेकिन कैप्टन के सामने यह सब कुछ एक मात्र खिलोना है और कुछ भी नहीं यह सब कुछ कहने के बाद वह कहता है कि बस तुम्हारे हाथ में अत सिर्फ फाड देते हैं लेकिन यह वैक्ति अपने आपको वापस से रिहील कर ही लेता है इस चीज को देखने के बाद यहां पर हो कहता है कि तुम यह सब कुछ कैसे कर पा रहे हो बस मेरे सोचने की वज़े से भी तुम यह सब रही रुख पा रहे हो इसका मतलब सच में ही लेकिन परिशान मत हो मैं इतनी जल्दी नहीं मरूंगा और मैं तुम्हें मार कर ही मरूंगा कैप्टन जरा राकी यह सब कुछ कहने के बाद कैप्टन अभी उसकी तरफ देख रहा होता है और एक फिर से अटैक कर ही देता है इस बार का अटैक काफे जरा पाउफुल होता ह है लेकिन वह इस बार अपनी इमेजिनेशन से दो और क्लोन मनाता है जहां पर उसके साथ ही और अपने इमेजिनेशन के साथ ही मतलब एक काफी बड़ा मिटी और लाइट की लेकर आता है जो की जारा की तरफ अगे रहा होता है अभी यहांगा पर सभी लोग का घबरा भी हैं कि a Kathleen गररा है हमारे उपड़ी एक कि हम मर सकते हैं जहां पर क tailored तक हो रहे होते हैं जहां पर वही पर कली न की साथ दिखाया गराया है प्रफ को या पर से को पूछते कि तुम्हारा सब कि यह कोई ने कोई रिलेशन होगा हमारे आने वाले फ्यूचर के साथ यहां पर जाहारा की जो होते हैं यहां पर यहां पर देखने को मिलता है कि यह सब कुछ उन्होंने बहुत इसली काट दिया और यह वैक्ती इस चीज़ को देखकर बहुत दा शौक में होता है यानि कि अभी जो हुआ वो क्या एकदम सच था या फिर मेरा एक सिर्फ वहम है और यह कहने के बाद ही वह उसे एक वैक्यूम चैंबर में एक वह स्पेस म में फेगने के दौरा नहीं उसके मुझ से सारी हवाएं और ऑक्सीजन की हर एक कड़ बाहर निकलने लेकी शरीर से लेकिन यह उसे भी तोड़ते हुए बाहर आते हैं जहां पर विजनरी जो होता है अपने कई सारी क्लोन को एक साथ उनके पास हरक के ब्लास्ट कर देता है जो होता है वहां पिर बिश्कर चुक्त काप्टन जहां पर दिजनरी जो होता है अपने शरी को बढ़ा करके फाइट करने के लिए जाता है यह सूचकर कि वह से फाइट पर जीट जाएगा लेकिन ऐसा नहीं होता बैसकि जाहरा राक्त है जो बहुत जबःदा तुम काफी जदा अच्छे फाइट करते हो रैसे तुम और एक मेरे सोची की हर चीज ने काफी इसली पूरी हो जाती है और मेरे तुमाहें सामने जो खड़ा शरीर है एक्चुली में ये भी मेरे एक सोच का नतीजा है और अब हमें बद चलता है कि उसका सिर्फ एक ब्रेंड है जो कि अभी तक सब कुछ मैनेज कर रहा था इस चीज को देखकर काफी दा शौक में होते हैं कि अभी जो वेक्ती मरा वो सर्फ उसकी एक सोच थी कि उसका चेहरा ऐ सब्सक्राइब करें ये लिंक इन डिस्क्रिप्शन थैंक यू टेकरें बाइबाइबाइज सी उ